Hello food lovers, welcome to Aroma of Kitchen. आज की मेरी रेसिपी एक साइड डिश है जो कि है tomato chutney. वैसे तो इन चटनी को बनाने के काफ़ी सारे तरीके होते हैं, पर जो मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी वो एक साउथ इंडियन स्टाइल है, जिसको हम किसी भी साउथ इंडियन डिश के साथ पेयर करके खा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर मैंने ले लिया है एक पैन और उसमें मैं डाल देती हूँ लगभग दो बड़ा चम्मच ऑयल। इस जगह दोस्तों आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। अब हमको ऑयल को गर्म करना है। ध्यान ये रखना है कि ऑयल जले ना बिल्कुल भी। मीडियम फ्लेम पे मैं इसको गर्म कर लेती हूँ अच्छे से। ऑयल गर्म हो चुका है दोस्तों। अब इसमें हम डाल देते हैं लाल मिर्च। खड़ी हुई लाल मिर्च है ये। बेसिकली ये कश्मीरी वाली लाल मिर्च है, ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाएंगी। ये देखिए, ये जैसे ही तेल में जाती हैं वैसे ही देखिए फूल कर बड़ी हो जाती हैं। इनके अंदर तीखापन बहुत कम होता है और जो चटनी का कलर है वो बहुत अच्छा आता है इनसे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे पाँच छः लहसुन की कलियाँ और दो से तीन हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने ऐसे ही तोड़ लिया था। अब हम लहसुन को तब तक पकाएंगे जब तक उसका कच्चापन दूर ना हो जाए। यहाँ पर हमको फ्लेम मीडियम रखनी है। दोस्तों लहसुन को हमको बिल्कुल काला नहीं करना है, बस उसमें हल्का सा एक ब्राउन लेयर आ जाए ऊपर से, इतना पकाना है। देखिए लहसुन धीरे धीरे चटकने लगा है। बीच बीच में हम सौटे कर देते हैं इसलिए उसको। अब हम इसमें डाल देते हैं एक मीडियम साइज की प्याज, जिसको मैंने स्लाइस करके रखा हुआ है। आप इसको रफली भी चॉप कर सकते हैं। इसको अब हम पकाएंगे जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। और इस जगह पर प्याज को हम अक्सर करके मीडियम या फिर लो फ्लेम पर ही पकाते हैं। उसका रीज़न ये है कि अगर हम हाई फ्लेम पे पकाते हैं तो ये ऊपर से ब्राउन हो जाती है, पर इसका जो अंदर का कच्चापन है वो सब्जी के टेस्ट को ख़राब कर देता है। अब इस स्टेज पर मैंने डाल दिए हैं यहाँ पर लगभग दो बड़े टमाटर कटे हुए, इनको भी मैंने रफली काट लिया था। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। नमक जो होता है वो टमाटरों को पकने में काफ़ी हेल्प करेगा। अच्छे से सौटे कर लिया है और अब हम इसको कवर करके 10 मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। 10 मिनट हो चुके हैं दोस्तों। देखिए टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। ओवर कुक हमें यहाँ नहीं करना है किसी भी चीज़ को। अब इस स्टेज पे हम फ्लेम को बंद करके इसको बिल्कुल ठंडा होने देते हैं।
हमने यहाँ पर ले लिया है एक ग्राइंडिंग जार और उसमें अब हम जो हमारा मिक्सचर ठंडा हो चुका है उसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और अब हम इसको फाइनली ग्राइंड करेंगे, यानी कि चटनी बनाएंगे इसकी। बस हमें यहाँ पर इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। ये देखिए, बहुत ही अच्छी चटनी बनकर तैयार हुई है। कलर भी काफ़ी अच्छा आ गया है इसमें। अब हम इसके तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है तड़का पैन और उसमें डाल दिया है एक बड़ा चम्मच तेल और इसको हम अच्छे से गर्म करेंगे। इसके बाद इसमें हम डाल देते हैं एक छोटी चम्मच मस्टर्ड सीड यानी कि राई और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे लगभग आठ से दस कड़ी पत्ता। इनको मैंने धोकर रखा था। कड़ी पत्ते को थोड़ा सा इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्लेम यहाँ मैंने बंद कर दी है बिल्कुल। ये अपनी हीट से फ्राई हो जाता है आराम से। और इसके बाद हम इस जो तड़का तैयार किया है उसको हम चटनी में डाल देते हैं। ये लीजिए दोस्तों, कितनी आसान थी देखिए ये चटनी बनाना। कभी भी आप बना सकते हैं और किसी भी साउथ इंडियन डिश के साथ इजीली पेयर करके खा सकते हैं, चाहे वो डोसा हो, उत्तपम हो, इडली हो, कुछ भी हो। अगर अच्छी लगी हो रेसिपी तो लाइक ज़रूर कीजिए।
मिलेंगे एक अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।